हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल MajorTarget पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के सामाजिक विज्ञान यानी कि socail science के Question bank का पार्ट नाइन को देखेंगे और इस पार्ट नाइन में हम लोग तीस काफ़ी महत्वपूर्ण Objective Question को देखने वाले हैं जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हूबहू देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना, तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार इक्कीस के सभी गत वर्ष में पूछे गए प्रश्न को इंक्लूड किए हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा में बोर्ड परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना, तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक बिना स्किप किए देखना है। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं ना, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी कोई लाइव क्लास हो तो आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को कंसंट्रेट होके याद करते हुए जाना है। तो देखिएगा क्वेश्चन एक रहा है कि महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है। अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। और देखिएगा हम जो है ना आप सबको लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे कि कौन क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है और कितना इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा ये प्रश्न जो है ना चौदह में पूछा गया है, सोलह में, फिर बीस में, फिर इक्कीस में, यानी कि ये प्रश्न निश्चित तौर पर इस बार आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में आएगा ही आएगा। तो यहाँ पे महासागर के तली पर जो होने वाला कंपन होता है ना, उसको किस नाम से जानते हैं? भूकंप या फिर चक्रवात या फिर सुनामी। और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों महासागर के तली पर होने वाले कंपन को जो है ना सुनामी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दो नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था। ये भी प्रश्न जो है ना 2014 और 2019 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका दिया पश्चिम एशिया में, या फिर प्रशांत महासागर में, या फिर अटलांटिक महासागर में, और ऑप्शन डी में आपका दिया बंगाल की खाड़ी में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं 26 दिसंबर 2004 में जो है ना विश्व के इंडोनेशिया में भूकंप आया था। कहां पे आया था? यानी कि बंगाल की खाड़ी में है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि क्या करा है कि निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है। यह भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार उन्नीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आग लगना, या फिर बम विस्फोट, या फिर भूकंप, या फिर रासायनिक दुर्घटनाएं। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं ये भूकंप जो होता है ना प्राकृतिक आपदा होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है और गत वर्ष में बहुत बार पूछा गया है और इस बार भी बहुत काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। ठीक है, एक एक क्वेश्चन को बढ़िया तरह से याद करते हुए जाना है। देखिएगा क्वेश्चन एक रहा है कि भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए। ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार अठारह में पूछा गया था।
ऑप्शन ए में आपका दिया अंडाकार या फिर त्रिभुजाकार या फिर चौकोर या फिर आयताकार। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं भूकंप संभावित क्षेत्रों में जो है ना भवनों की जो आकृति होना चाहिए आयताकार होना चाहिए। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों भूकंप को जो है ना किस यंत्र से मापा जाता है? तो दोस्तों रिक्टर स्केल के द्वारा जो है ना भूकंप को मापा जाता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि भूपटल के नीचे का वह स्थान जहाँ भूकंप का जन्म होता है कहा जाता है। 2013 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका दिया भूकंप केंद्र या फिर अधिकेंद्र या फिर अनुकेंद्र, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों भूपटल के नीचे का वह स्थान जहां पे भूकंप का जन्म होता है उसे हम लोग भूकंप केंद्र कहते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे अधिक केंद्र उसको कहते हैं भूकंप के केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर जो स्थित केंद्र होता है ना उसी को हम लोग अधिक केंद्र कहते हैं। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है socail science के गत वर्ष में पूछे गए सभी प्रश्न को देख रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग तीस मोस्ट इंपोर्टेंट वस्तुनिष्ठ Objective Question को सिलेक्ट किए हैं ना, सभी प्रश्न आपका एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है। एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि इनमें कौन क्षेत्र भूसंकलन से अधिक प्रभावित होता है। ये भी प्रश्न जो है ना इस बार आया हुआ था आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में। ऑप्शन ए में आपका दिया कश्मीर और उत्तराखंड, उड़ीसा और या फिर आंध्र प्रदेश, और ऑप्शन सी में आपका दिया झारखंड या फिर मध्य प्रदेश। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं कि कश्मीर और उत्तराखंड है ना ये भूसंकलन से अधिक प्रभावित होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि आपदा प्रबंधन का प्रमुख घटक कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है स्थानीय प्रशासन या फिर स्वयंसेवी संगठन या फिर गांव मोहल्ले के लोग, और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से सभी। तो दोस्तों आपदा प्रबंधन के जो घटक है ना स्थानीय प्रशासन है और स्वयंसेवी संगठन है और इनके साथ साथ गांव मोहल्ले के लोग भी है, यानी कि ये सभी, सभी शामिल होते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है ना इस बार आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ 1904 में या फिर 1905 में या फिर 1907 में या फिर दो हज़ार उन्नीस सौ बीस में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं कि भारत में जो सहकारिता आंदोलन प्रारंभ हुआ था ना 1904 ईस्वी में हुआ था। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना 2012 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है वित्त विभाग या फिर वाणिज्यिक बैंक या फिर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं भारत भारत में जो करेंसी नोट जारी करता है ना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा है कि विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम है। ऑप्शन ए में आपका दिया वस्तु या फिर चेक, और ऑप्शन सी में आपका दिया मुद्रा या फिर प्रतिज्ञा पत्र। तो दोस्तों विनिमय का जो सर्वोत्तम माध्यम है ना मुद्रा है, यानी कि करेंसी है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न जो है दो हज़ार सोलह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ये भी प्रश्न जो है ना, ये सभी प्रश्न अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग ऐसे ऐसे वस्तुनिष्ठ Objective Question को देख रहे हैं जो आपके गत वर्ष में बहुत बार यानी कि सबसे ज्यादा बार पूछा गया है। इसलिए एक एक क्वेश्चन को कंसंट्रेट होके बढ़िया तरह से याद करते हुए जाना है। और दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग तीस वस्तुनिष्ठ Objective Question को देख रहे हैं ना, सभी प्रश्न आपका एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है। और दोस्तों ये तीस प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना होना तो प्लीज दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और उसे आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि समय बहुत ही कम है। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि सबसे अधिक आबादी वाला जिला कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया भागलपुर या फिर पटना या फिर नालंदा, और ऑप्शन डी में आपका दिया मुंगेर। तो दोस्तों सबसे अधिक आबादी वाला जो जिला है ना पटना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब देखिए यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा है कि सासाराम नगर का विकास हुआ था, यानी कि सासाराम नगर का विकास जो है ना किस युग में हुआ था, ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका दिया मध्य युग में या फिर प्राचीन युग में या फिर वर्तमान युग में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है आधुनिक समय में। तो दोस्तों सासाराम नगर का जो सासाराम नगर का जो विकास हुआ था ना मध्यम युग में हुआ था। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि बिहार की सीमा से रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है, यह भी प्रश्न जो है अठारह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका दिया छह हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर या फिर पाँच हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर या फिर सात हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर, और ऑप्शन डी में आपका दिया पचासी किलोमीटर। तो दोस्तों बिहार की सीमा से जो रेल मार्ग की जो कुल लंबाई है ना छह हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण है कि बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है। देखिएगा ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपको बिहार शरीफ में या फिर राजगीर में या फिर गया में, और ऑप्शन डी में आपको बांका में। तो दोस्तों बिहार में जो रज्जू मार्ग स्थित है ना राजगीर में, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा कि मंदार हिल किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए में आपका दिया मुंगेर में या फिर भागलपुर में या फिर बांका में या फिर बक्सर में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं ये मंदार हिल जो है ना मुंगेर में स्थित है, सॉरी यहाँ पे बांका में स्थित होगा। मंदार हिल कहाँ पे स्थित है? बांका में। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है तीस काफी महत्वपूर्ण Objective Question को देख रहे हैं सामाजिक विज्ञान का, जो आपके उन्नीस फरवरी के एग्जाम में हूबहू देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे जो जितने भी सब्जेक्ट यानी कि जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को सिलेक्ट किए हैं ना, सभी प्रश्न गत वर्ष में पूछा गया है और सभी प्रश्न जो है ना प्रीवियस ईयर में यानी कि जो प्रीवियस ईयर में जो बार बार पूछा गया प्रश्न होता है ना चुनिंदा चुनिंदा प्रश्न, उसी सब उसी सब प्रश्न को इस वीडियो में हम लोग सेलेक्ट किए हैं। इसलिए वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण देखिएगा क्वेश्चन देख रहा है कि चूना पत्थर का उपयोग मुख्य रूप से किस उद्योग में होता है? 2012 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका जो सीमेंट उद्योग में या फिर लोहा उद्योग में या फिर शीशा उद्योग में, और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से किसी में नहीं। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं चूना पत्थर का जो उपयोग होता है ना मुख्य रूप से सीमेंट उद्योग में होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि पायराइट खनिज है। तो दोस्तों पायराइट जो है ना धात्विक या फिर अधात्विक या फिर परमाणु, और ऑप्शन डी में आपका जो ईंधन। तो दोस्तों ये पायराइट जो है ना ये धात्विक खनिज होता है, जैसे कि आपका होता है आयरन पायराइट, कॉपर पायराइट हो गया, ये जो है ना धात्विक खनिज होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों आप सबको बता देते हैं ये पायराइट खनिज को जो है ना मूर्खों का सोना भी कहते हैं, इसे आप लोग को साथ में याद रखना है। और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार अठारह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका भागलपुर में या फिर मुंगेर में या फिर जमुई में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है साहिबगंज में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना जो है ना ये आपका किस में स्थित है, यानी कि भागलपुर में स्थित है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि कांटीय तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में स्थापित है? दो हज़ार इक्कीस यानी कि दो हज़ार बाईस के, सॉरी यहाँ पे दो हज़ार बीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका था पूर्णिया में या फिर सिवान में या फिर मुजफ्फरपुर में या फिर पूर्वी चंपारण में। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं कांटीय विद्युत परियोजना जो है ना ये पूर्णिया में स्थित है, यानी कि सॉरी यहाँ पे जो है ना मुजफ्फरपुर में स्थित होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्वेश्चन से है कि नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है? दो हज़ार बारह के फाइनल मैट्रिक परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका तो चार या फिर छह या फिर दो, और ऑप्शन डी में आपका दिया पांच। तो दोस्तों नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को जो है ना चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण socail science यानी कि सामाजिक विज्ञान के वस्तुनिष्ठ Objective Question को देख रहे हैं, जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में ये तीस परसेंट में से बहुत सारे प्रश्न जो है ना हूबहू देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये तीस परसेंट में से अगर आपको जो भी प्रश्न करी याद ना हो ना प्लीज दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे 21 नंबर प्रश्न क्या कराए कि देखिएगा क्वेश्चन से कराए कि परिवहन के साधनों में सबसे सस्ता परिवहन का साधन है। ऑप्शन ए में आपका तो सड़क या फिर जल या फिर रेत, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वायु। तो दोस्तों परिवहन के साधन में जो सबसे सस्ता परिवहन का साधन है ना सड़क है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार अठारह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न को देखिएगा। क्वेश्चन से कराए कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है, यानी कि भारत का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है ना कौन है। 2019 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया है। ऑप्शन ए में आपका मुंबई या फिर चेन्नई या फिर कोलकाता, और ऑप्शन डी में आपका दिया कांडला। तो दोस्तों भारत का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है ना मुंबई में है। बंदरगाह उसको कहते हैं जहाँ पे पानी जब रुकता है ना उसी को हम लोग बंदरगाह कहते हैं। तो भारत का जो सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पे है, मुंबई में है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिएगा तेईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है। ऑप्शन ए में आपका जी एल्यूमिनियम या फिर चीनी या फिर सीमेंट, और ऑप्शन डी में आपका पटसन। तो दोस्तों ये पटसन का उपयोग जो है ना चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है। ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है ना दो हजार बारह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि नेपा नगर प्रसिद्ध है, यानी कि नेपा नगर जो है ना किसके लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए में आपका तो चीनी के लिए या फिर सीमेंट के लिए या फिर अखबारी कागज के लिए, और ऑप्शन डी में आपका जो सूती कपड़ों के लिए। ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार उन्नीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं नेपा नगर जो है ना सीमेंट के लिए, यहाँ पे जो है ना अखबारी कागज के लिए प्रचलित है। ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न को देखिएगा, क्वेश्चन से कराए कि भारत का भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है। 2018 और 2021 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपका मथुरा में या फिर बरौनी में या फिर डिगबोई में या फिर गुवाहाटी में। तो दोस्तों भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना जो है कारखाना जो है ना डिगबोई में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। चैनल पर नए है ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है। ये भी प्रश्न जो है ना दो उन्नीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। ऑप्शन ए में आपको यूरेनियम या पेट्रोलियम या फिर चूना पत्थर और ऑप्शन डी में आपका देखो कोयला। तो दोस्तों आप सबको बता देते हैं प्राकृतिक गैस जो है ना ये आपका ये जो है ना चूना पत्थर खनिज के साथ नहीं बल्कि पेट्रोलियम खनिज के साथ पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है नर्मदा नदी पर या फिर झेलम नदी पर या फिर सतलज नदी पर या फिर व्यास नदी पर। तो दोस्तों भाखड़ा नांगल परियोजना जो है ना ये आपका झेलम नदी पर मौजूद है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार सत्रह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है 2013, 15 फिर 19, यानी कि ये लगातार जो है ना तीन वर्ष में पूछा गया है। ऑप्शन ए में आपका द डिगबोई या फिर झड़िया या फिर घाटशिला और ऑप्शन डी में आपका दिया जादूगोड़ा। तो दोस्तों यूरेनियम का जो प्रमुख उत्पादक स्थल है ना जादूगोड़ा है, ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्वेश्चन से करा है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है, यानी कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह जो है ना कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ तारापुर या फिर कलपक्कम या फिर नरोड़ा या फिर कैगा। तो दोस्तों एशिया का जो सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है ना तारापुर है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि भारत में कोयले का प्रमुख उत्पादक राज्य है, यानी कि भारत में जो कोयले का प्रमुख उत्पादक राज्य है ना कौन है। ऑप्शन ए में आपका पश्चिम बंगाल या फिर झारखंड या फिर उड़ीसा या फिर छत्तीसगढ़। तो दोस्तों भारत में कोयले का प्रमुख उत्पादक राज्य जो है ना सर्वप्रथम उत्पादक राज्य कौन है, झारखंड है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न जो है ना बीस के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग फाइनली जो है ना socail science के Question bank में पार्ट नाइन को देख चुके हैं और इस पार्ट नाइन में जो है ना काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ Objective Question को देखिए जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हूबहू देखने को मिलेगा। और दोस्तों इससे पहले जितने भी हम लोग socail science के पार्ट को करा चुके हैं, पढ़ा चुके हैं, सभी पार्ट को आप लोग जो है ना बारीकी से एक एक पार्ट वाइज जरूर देखिएगा, क्योंकि आप सब पार्ट वाइज देखिएगा, एक पार्ट पहला पार्ट दूसरा पार्ट इस तरह करते करते जो है ना आप लोग जो है ना सभी पार्ट को देखिए, क्योंकि class 10 के सभी विषय का Question bank का जो है ना इसी तरह का वीडियो अपलोड कर दिए हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप जो है ना चेक कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आ, आज का एस डब्ल्यू क्वेश्चन है कि सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है। ऑप्शन ए में आपका दिया एंथ्रासाइट या फिर पीट या फिर लिग्नाइट या फिर बिटुमिनस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग को फटाफट से इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है और साथ में बताना है कि तीस परसेंट में से पहले से आप सबको कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं आप दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए है ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी जो है ना बोर्ड परीक्षा में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।